जब भी आपको periods आने वाले होंगे ना तो आपको एक वाइट डिस्चार्ज होता है।
ऐसे अगर आपको डिस्चार्ज होता है वाइट कलर का जो लिक्विड है आपके अंदर से म्यूकस ऐसा आता है तो it means ये पीरियड की निशानी होती है। पीरियड्स में कुछ इस टाइप का होगा। लेकिन वहीं अगर आप प्रेग्नेंट है तो जो वाइट डिस्चार्ज है वो कुछ इस तरह फटा फटा सा होता है। तो I hope आपको क्लियर हुआ हो।
मतलब कि हमें हल्का हल्का महसूस होने स्टार्ट हो जाता है, चाहे वो periods आने से पहले भी हो, लेकिन हमेशा ऐसा होता ज़रूर है कि हल्का हल्का सा हमें सफ़ेद पानी या फिर वाइट डिस्चार्ज लिक्विड सा एक निकलना स्टार्ट हो जाता है तो हमें पता चल जाता है कि periods आने वाले हैं। तो अब आपको अंतर बताती हूँ कि आपको अंतर कैसे पता चलेगा pregnancy का और periods का। सबसे ज़्यादा यही क्वेश्चन होता है ना कि pregnancy का और periods का क्या अंतर होगा। तो आप गाइज आप ना हंड्रेड परसेंट इस चीज़ को मानोगे कि जब periods आने वाले होते हैं ना तो आपको जब भी आप ऐसे नीचे को मुंह करोगे या फिर कुछ भी, तो हमें हमारे उस एरिया से ना एक अजीब सी ओडोर, एक अजीब सी स्मेल आती है, बहुत गंदी स्मेल आती है, ठीक है। तो हमें पता चल जाता है कि हमारे periods जो है वो अब स्टार्ट होने वाले हैं। और जो वो आपका वाइट डिस्चार्ज होगा ना गाइस, तो कभी भी आपको अगर पता करना है कि आप प्रेग्नेंट हुए हो, आपने कंसीव किया है कि नहीं किया है, तो आप ना जब भी उसको स्मेल करोगे ना, सुनने में बहुत अजीब लगेगा, लेकिन कई बार डॉक्टर्स भी आपको ये बताते हैं, तो अगर आप उसको स्मेल करोगे ना तो उसमें हमेशा बदबू आएगी, एक अजीब सी किस्म की स्मेल आती है जब आपको periods आने वाले होते हैं, तो उसमें आपको स्मेल महसूस होगी। और जितने दिन हमें periods रहते हैं तो उतने दिन वो स्मेल भी रहती है। तो वो आफ्टर जब आपके periods चले भी जाते हैं ना, तब भी उस वाइट डिस्चार्ज के अंदर वो बदबू रहती है, ठीक है। कई बार हमारे हस्बैंड वगैरह भी कंप्लेन करते हैं कि बहुत स्मेल है। आप इस चीज को मैं खुल के बोल रही हूँ, थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन ये सच है कि उसमें स्मेल हो जाती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप प्रेग्नेंट हो तो वो जो वाइट डिस्चार्ज अगर होगा भी ना, तो उसमें से आपको एक परसेंट भी बदबू नहीं आएगी, एक परसेंट भी उसमें स्मेल नहीं होगी। वो बिल्कुल वाइट कलर का होगा, बिल्कुल वाइट, उसका कलर बिल्कुल वाइट होगा, कोई उसके कलर में चेंजेस नहीं होंगे, पानी टाइप होगा, और उसके अंदर आपको एक परसेंट की भी स्मेल महसूस नहीं होगी, आपको लगेगा ही नहीं कि कुछ ऐसा है। और बार बार आपका बाथरूम जाने का मन करेगा, वॉशरूम यूज करने का मन करेगा, आपको वहीं से ही पता चल जाएगा कि आपके शरीर में कुछ चेंजेस हुए हैं। सबसे बड़ा लक्षण, सबसे बड़ा जो आप पहचान सकते हो कि आपको pregnancy है या periods आने वाले हैं, तो यही है कि आपका जो वाइट डिस्चार्ज होगा उसमें से अगर periods आने वाले हैं तो स्मेल आएगी, और अगर आप प्रेग्नेंट हो तो उसमें आपको कभी भी स्मेल नहीं आएगी। हंड्रेड परसेंट ये मैं लिख के देती हूँ। अगर आप लोग में से कोई भी प्रेग्नेंट है इस टाइम पे और अभी स्टार्टिंग है उसकी वन वीक या टू वीक जो भी है, तो आप ये चीज करके देखना, आप खुद मान जाओगे कि उसमें से एक परसेंट भी स्मेल नहीं आएगी।
बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। और आपका जो यूरिनेशन है, मतलब कि बार बार बाथरूम जाने की इच्छा आपकी जो होती है वो जाग जाती है। आपको ऐसा लगता है कि मुझे बाथरूम आ रहा है, मुझे वॉशरूम जाना है, मुझे टॉयलेट जाना है, लेकिन ऐसा होता नहीं है एक्चुअल में, क्योंकि वो अंदर से आपके उस ब्लैडर पे प्रेशर डालता है। आपका यूट्रस जो है वो थोड़ा बढ़ना स्टार्ट होता है जब आप कंसीव करते हो, तो उसकी वजह से आपको हमेशा ऐसा फील होगा कि मुझे बार बार या तो बाथरूम आ रहा है या फिर अंदर से कोई लिक्विड निकल रहा है, जबकि ऐसा होता नहीं है। ठीक है, तो ये चीज आपको महसूस होगी तो आप समझ जाना कि आपने कंसीव कर लिया है। तो डॉक्टर्स भी आपको ये बोलते हैं कि आपको उस चीज़ पे ध्यान रखना है, जो म्यूकस होता है उस पर ध्यान रखना है कि उसमें से स्मेल तो नहीं आ रही है। अगर आपको उसका कलर चेंज लगता है या फिर आपको लगता है कि उसमें से बहुत गंदी बदबू आती है, तो इंडिकेशन होता है ये कि आपको प्रेगनेंसी में या तो इन्फेक्शन हो गया या फिर कुछ और मेजर प्रॉब्लम हो चुकी है, तो उसको आपको ध्यान रखने के लिए बोला जाता है। जब भी आप डॉक्टर विजिट करोगे ना, वो आपको हमेशा बताएंगे अगर आपको ईचिंग हो रही है, स्मेल आ रही है, उसका कलर चेंज हो रहा है, तो डॉक्टर्स आपको बोल देते हैं कि हमें एक बार आप दिखाओ। वो आपके टेस्ट करते हैं कि कोई अंदर इन्फेक्शन बेबी के आसपास तो नहीं हो गया है, तो इसलिए बोला जाता है। तो ये हन, ये सबसे बड़ा आपको लक्षण मिल जाएगा कि आप पता कर सकते हो कि आप प्रेग्नेंट, आपने कंसीव कर लिया या नहीं कर लिया। तो I hope guys इससे इजी भाषा में या फिर इससे आसान तरीके से आपको किसी के ने समझाया हो तो बता दो। और ये वीडियो आप लोगों के लिए मैं बड़े दिल से बनाती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर आप इसको लाइक करोगे एंड शेयर करोगे, ताकि आपकी तरह जो लोग इन ऐसी वीडियो सर्च करते हैं उनको कंफ्यूजन क्लियर हो और उन्हें भी कुछ ना कुछ हेल्प मिल पाए और मेरा भी हौसला बढ़ता रहे और मैं इसी तरह और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाऊं जो कि आपको समझने में बहुत आसान हो और मुझे समझाने में अच्छा लगे। तो I hope guys आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं और आप लोग प्यार भी दे रहे हो वैसे तो, और मैं और प्यार एक्सपेक्ट कर रही हूँ आप सबसे। तो प्लीज़ कृपया करके आप मेरी वीडियोस को लाइक करें एंड जो भी नए हैं या पुराने हैं जो भी हैं, प्लीज़ आप लोग चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपका जो भी क्वेश्चन है जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में लिखो, अगली वीडियो में आपकी उसी क्वेश्चन पे बनाऊंगी। Thank you.